मुझे आज इट सुखर्द संयोग भी है कि आज दीन मार्च का दिन है दीन मार्च की एहमियत देख ये भी है कि दीन मार्च पुनी सो गन्चारिस को गाधी जी ने गुझरात में जो उस समय की देशी रियास्ते थी वो अंगरेजी हुकूमत से मिलकर आम जन्ता पर काफी अत्याचार और ताना साही रविया बनाई हुए थी उसके खिलाफ गाधी जी ने दीन मार्च उनिस सो उन्चारिस को भूखर्टाल की थी और महोदै तीन दिल की ही भूखर्टाल में है उस देशी लियासत के महराजा को और ब्रिटिस हुकूमत जो उनका साथ दे रही थी उनको जोगना पड़ा थी तो आज का दिन तो सीधे गाधी जी से जुड़ा हुआ दिन कि बच्चों को प्रारम बेशिच्छा माध्यों सब्सक्राइब देई जाए माध्यों सब्सक्रा की जगा दूसरी कोई बासा नहीं ले सकती और महुदे सन्यूक से काई अज दीन राच है कर देजन राच को जो माध्यों लेखक और देजन के माहन से पूद सरीफ अजिस्वर नाथ रहिनु जी का जैन्म दिवस है और यह कोई सामानी जैन्म दिवस नहीं उनका सतावदी जैन्म दिवस है और महुदे उन्होंने भी जो उनकी काल जै रचनाएं चार जैन्म दिवस है कर रहे हैं आज तीन मार्च को हम लोग बात कर रहे हैं चार मार्च को पनिष्वर नाथ रेन्यों जी का सबात दिवस है और पनिष्वर नाथ रेन्यों जी की जितनी मिकाल जी रचनाएं हैं महुदे वह भी जो मात्री भासा है या अंचलिक भासाओं के विकास या उसकी भासा उसके शब्दावली उसके मुहावरे उसकी लोकोक्ती उन सब को सामिल करते हुए उनकी जो रचनाएं हैं आज भी सब लोगों को प्रभावित करती हैं महुद्धय इसलिए मानियम मुक्ठ मंतरी जी के नतरीत्त में इस सरकार में फैसला लिया है कि गानी जी को यादकरने का और फरीश्वर नास रेनू जी के vत धन्जली अरपित करने का ये फैसला है कि महुद्धय हम लोग अस सरकाष आने वाले समय में प्राइंबिक विद्ध्यालियों में शिख्छा का मद्या जो-मिईयम आफिस्रक्षिन करते हैं वह हम लोग जो छेत्रिय भासा जाये भोजपुरी यह मगी मंजली हैं जो भी है प्रारंबिक शिक्षा हम लोग उसकी भाषा उस जो अस्थानिय भाषा है हम उसके मध्यम से करेंगे या सरकार में बहुत है पैसला लिया है कि हम कादी जी से लेकर उनको इसी तरीके से सरकांजरी अर्पित करना चाहते हैं कि सब लोग समझते हैं और बच्चों में जो उनमें कंसेप्चुलाइजिशन का जो फीज होता है जो उनके मत्रे भाषा में उनको समझाया जाएगा वो दूसरी भाषा में नहीं समझ सकते हैं इसलिए उनको सहज रूप से सभी चीज का ज्यान उनके अंदर अस्थापित करने के लिए महोजय सरकार में कांधी जी के आदर्शों को और रेनु जी की जो दिशा थी लिखने परने की उसको समानित प्रतिश्चित करने के लिए हम लोग अब प्रारंबिक विद्यालियों में सिख्छा का मध्यम यानि मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो अस्थानिये भासा है मैतली है बोजपुरी है या मगी है उसी भासा को हम लोग पवदे अपनाएंगे